Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि आप महाअष्टमी या महानवमी के दिन kanjak pujan kaise करें। तो kanjak pujan आप या नवमी या अष्टमी किसी भी दिन कर सकते हैं, जिस भी दिन आपके परिवार में होता हो। तो इसके लिए सबसे पहले जल लेंगे, तो आपको जल में थोड़ा सा गंगा जल मिक्स कर लेना है और उसके बाद जो भी कंजकें और लांगुरिया आपके घर में आएंगी, आपको आप एक kanjak और एक लांगुरिया भी जिमा सकते हैं और बाकी कंजकों का प्रसाद उनके घर पे या कहीं मंदिर के पास आप कंजकों को देकर आ सकते हैं। kanjak यानी छोटी कन्या, तो छोटी कन्याओं को माता के नौ रूपों में पूजकर उन्हें भोजन कराया जाता है और उनका पूजन किया जाता है। तो सबसे पहले तो आप उनके चरण धुलाएं, चरण धुलाकर उन्हें आप टीका लगाएं, उनके चरणों का भी पूजन करें। तो उसके बाद आपको इन्हीं के साथ साथ एक लांगुरिया भी होना चाहिए। आपको पाँच, सात, नौ जितनी कन्याएं आप जिमाना चाहें, और ऐसा ज़रूरी नहीं है गिनती में ही हो, जितनी भी कन्याएं आपके घर में आ जाएं सभी देवी का रूप है। तो जितनी भी कन्याएं आपके घर में आ रही हैं आप सभी को भोजन कराएं। इसके बाद आप उन्हें चुन्नी उड़ा सकते हैं या फिर सिर्फ आप कलावा बांधेंगे तो वो भी काफ़ी है, क्योंकि कलावा भी वस्त्रों का प्रतीक होता है और रक्षा सूत्र के रूप में हाथ में बांधा जाता है। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको लड़कों के राइट हैंड में और लड़कियों के लेफ्ट हैंड में बांधते हैं मोली। कई लोग लड़कियों को भी राइट हैंड में ही बांधते हैं, तो जैसा आप करते हो वैसा आप कर सकते हैं। तो इसके बाद ये देखिए, मोली बांधने के बाद आपको उन्हें भोजन कराना है। भोजन में आपको पूड़ी, हलवा और चने ज़रूर से बनाने चाहिए। उसके अलावा जो भी सब्जी, रायता, जो भी आप उन्हें उसके अलावा खिलाना चाहते हैं वो आप खिला सकते हैं। उसके बाद आप उन्हें दक्षिणा दें, उनके पाँव छुएं, उनसे आशीर्वाद लें और दक्षिणा के साथ साथ आप उन्हें कोई गिफ्ट भी दे सकते हैं, यानी आपको उन्हें कुछ रुपए देने हैं और कोई गिफ्ट देना है। इसके बाद उन्हें अच्छे से उनके घर तक, अगर पास में ही रहते हो तो घर तक छोड़ कर आएँ और इस तरीके से अपना कन्या पूजन पूर्ण, पूर्ण करें। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching.